पत्रकार ट्विंकल जोशी पर हुए प्रान घातक हमले में धारा बढ़ाने और जूटी एफाया निरस्ट करने की माँ को लेकर समस्पत्रकार संगठन ने एसपी को ग्यापन सौपा पत्रकार ट्विंकल जोशी पर प्रान घातक हमला हुआ था इसके बाद उन्हें जलास्पताल से मैडिकल कॉलेज राफर कर दिया गया आज समस्पत्रकार संगठन ने एसपी को ग्यापन सौप कर पत्रकार ट्विंकल जोशी पर जूटी एफायार को निरस्ट करवाने की संदीप शिर्मा का एक प्लॉट है जिस पर उनके भाई मुंडी गड़वा रहे थी इस दुरान ट्विंकल जोशी पर पहुंच गये थे पड़ोस में रहने वाले विनोद सोनी आरियन सोनी कौशिक सोनी और चिंटू सोनी प्लॉट को लेकर विवात करने लगे इसके बाद मार पीट करने को तारू होगे इस पर जब उन्हें रोका गये तो कुलहर से ट्विंकल जोशी पर हमला कर दिया इसके बाद अस्पिताल में बर्तिक राया गया है जहां सोने मैडिकल कॉलेज रैफर कर दिया गया जहां उनका उप्चार जारी है मामला यह है कि हमारे पत्रकार साथी दिंकल तुशी पर कल प्रानगा तक हमला किया गया अमला इतना खतरनाक था कि उतनों उसकी जान भी जाने की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता कि इतना घंधीर चोटे होने के बाद उस पर सामान में धाराओं में कायमी की गई है तो जो घटना जिस तरह से हुई है उसके अनुरूप उसके कारवाई हो और जूटी एफाई यार जो दिंकल के ग्लाब की गई है उसको निगस्त करने की मांग को लेकर पारे पंप्रकार कि अब आधवासन क्या है कि अभी फ़स्ट फाई यार हुई है तो उसके बाद देखते हैं कुछ समय जैसा उन्होंने आधवासन दिया है कि जाच कराई जाकर जो तर्फे चूट रहे हैं या जो भाराएं प्रोडी गई है अब उनका इजाफा नहीं किया अगर उनका इज अब इद्धी बनी हुए अभी गंबीर गूप से घायल है और उसको वालियर रेफर किया गया है वालियर मेडिकल कॉलेज में लाच चल रहा है